स्वागत है आप सभी का एग्ज़ाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप सभी जानते हो HPPSC में OTR की जा रही है वन टाइम रजिस्ट्रेशन। अब इससे जुड़े आपके बहुत से डाउट आए थे, जैसे कि OTR करना क्या सभी के लिए ज़रूरी है और वन टाइम रजिस्ट्रेशन के लिए क्या HPPSC के द्वारा लिमिटेड टाइम पीरियड दिया गया है। और कुछ एक समस्याएं यहाँ पर आपको देखने को आ रही है, जैसे कि कुछ अभ्यर्थियों के Signature और PHOTO Upload नहीं हो रहे, और किसी के डिप्लोमा, जैसे कुछ डिप्लोमा उन्होंने किया होगा पॉलिटेक में, उनके लिए वहाँ पर ऑप्शन शो नहीं हो रहे जब क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया वो फिल कर रहे होते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले सवाल का जवाब आपको मैं दे दूँ, OTR करना ज़रूरी है या नहीं। तो देखिए, अगर आप इन फ्यूचर HPPSC के कोई भी एग्ज़ाम फिल करने वाले हो तो आपके लिए OTR करना ज़रूरी है। लेकिन अगर आप किसी एग्ज़ाम के रिजल्ट का वेट कर रहे हो, फॉर एग्जांपल हमीरपुर बोर्ड के एग्ज़ाम का वेट कर रहे हो, तो ज़रूरी फ़िलहाल नहीं है। अगर आप आने वाले समय में HPPSC में कोई एग्ज़ाम फिल करना चाहते हो, क्लास थ्री के, क्लास वन या क्लास टू के, तो आपके लिए OTR करना ज़रूरी है। अब दूसरा सवाल, OTR करने के लिए क्या लिमिटेड टाइम पीरियड है? देखिए, OTR आप कभी भी कर सकते हो, इसमें कोई भी लिमिटेड टाइम पीरियड आपको देखने को नहीं मिलेगा। जब फॉर्म फिल किए जाते हैं, जब नोटिफिकेशन आएगी, उस समय भी आप OTR कर सकते हो, वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। बाकी अब जिनके Signature और PHOTO Upload नहीं हो रहे हैं वो क्या करें? देखिए, इस समय क्या हो रहा है, बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो HPPSC में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, जिस कारण से ये समस्याएं आ रही है। तो आपने ऐसे समय पर ट्राई करना है, जैसे मान लो सुबह के समय या रात के समय आपने ट्राई करना है, उस समय ट्रैफिक कम रहता है, आपको फिर ये दिक्कतें देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करेंगे उनकी जिनके डिप्लोमा के लिए ऑप्शन ही शो नहीं हो रहे। आपके लिए अब एक ऑप्शन है, आप यहाँ पर इन्हें कॉल कर सकते हो और फिर ये अपने साइट पर कुछ एक मॉडिफिकेशन करके आपके डिप्लोमा को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, दो हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, तो आप यहाँ पर कॉल इन्हें कर सकते हो। बाकी अगर ये कॉल ना उठाए, देखिए जो जो साइट के आपके मैंने आपको ऑफिशियली नंबर दिए हैं, ये बहुत टाइम बिजी ही रहते हैं, लेकिन लगातार कोशिश करते रहोगे, तीन चार समय अगर आप कोशिश करोगे लगातार तो कॉल लग जाता है। तो इनके माध्यम से अपने डाउट आप क्लियर कर सकते हो। तो ये कुछ एक सवाल थे OTR से। बाकी जो भी डाउट हैं आपके कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ।